जो लोग ये बोलते हैं कि एलेक्ट्रिक वोटिंग मशीन में कोई घपला नहीं हो सकता, उसमें कोई बाइफनेफ नहीं हो सकती, वो निश्बक सुरूप से काम करती है, उन लोगों के लिए मैं बताना चाहता हूँ कि ये एलेक्ट्रिक वोटिंग मशीन जो मैंने बनाई है, इसमें आप किसने भी तरह की, कैसी भी तरह की आप वोटिंग कर लीजिए, आप इसमें mock test करिए, demo करिए, कुछ भी करिए, लेकिन finally जब आप इसका result देखोगे, भले ही आप इसको off करके, इसका power off करके, आप इसको strong room में या कहीं पर भी इसको रख दीजिए, उसके बाद भी इसका जो result है वो आपको बदला हुआ मिलेगा, मैं चैलेंज करता हूँ जिसने भी technical संस्थाएं हैं या फिर जो technical लोग हैं, जो ये बोलते हैं कि voting machine में घपला नहीं हो सकता है, ये बिल्कु निस्पक सरूश्टे काम कर सकते हैं, मैं उनको आमंतरित करता हूँ अपने इस voting है देगी कि आपने किसका बटन दबाया है, आप कोई भी बटन दबाईए, मतदातों को दिखेगा कि machine भी ठीक काम कर रही है, मैं जिस पार्टी का बटन दबा रहा हूँ, वो ये पार्टी इसमें नजार आ रही है, ठीक है, देखिए, देखने में कोई बोल सकता है कि machine ठी काम नहीं कर रही है, जो पार्टी का बटन दबा रहा हूँ, वो ये पार्टी इसमें दीख रही है, लेकिन उसके बावजूद मैं इस machine से बिल्कुल भी आसवस्त नहीं हूँ, मुझे पता है, मैंने इसमें coding की है, अब मैं इसको result देखूँगा, result देखने के बाद मैं इस मिला, ऐसा कैसे संभव है, software में सारी चीज संभव है, electronics और जो software जो machine होती है, उसमें सब चीज संभव है, आप जैसा उसमें software लिख दोगे, ये machine वैसे ही काम करीगी दोस्तों, और मैं आम मंतरित करता हूँ सभी लोगों को, आप आओ इसमें demo लेके देखिए, और आपको प आप से काम कर सकती है, mock test में बिल्कुर ठीक काम करके दिखाएगी, लेकिन election के time पर result बदल देगी, ये मैं आपको proof के साथ बोल रहा हूँ, ये इसका जेता जाक्ता एक proof है, आप इस पर testing कर सकते हैं, ठीक है, तो friends, मैं सभी लोगों को आमंतरित करता हूँ, और जो भी दिन हो गया इसको बनाने में, क्योंकि मेरे पास समय नहीं था, तो लेकिन फिर भी मैंने इसको जिल लिल्दी machine बनाया, लेकिन अब थोट दिर में result आ जाएगा, लेकिन फिर भी लोगों को ये बताना जरूरी है, कि electric voting machine का चुनावों में उप्योग, बहुत ही, मतलब संधे वा मैं ये चैलेंज करता हूँ, और चैलेंज के साथ साथ मुझे पूरा confidence है अपने उपर कि ये machine, जो भी आप इसको testing करके देखना चाहते हो, आप देखिए, अगर आपने मुझे गलत प्रूव कर दिया कि नहीं, ये machine गलत है, ये machine नहीं बन सकती है, तो मैं उनको challenge करता आप मेरे को कुछ भी दंड दे जीजिए, में को कुछ भी punishment दे दीजिए, ठीक है, मैं उसको accept करूँगा, लेकिन मैं ये accept नहीं कर सकता कि electric voting machine, जो electronics और software में चलती है, वो machine unbived तरीके से काम कर सकते है, मैं ऐसा बिलकुल भी नहीं मान सकता, machine में जैसा हम चाहें वैसा काम क कर सकती है, ये electronic और software का है, software में हम जो लिख देंगे वो वैसा काम करेगी, रही advanced technology की बात, इसका तो ये आप circuit देख रहे हैं ये processing unit है, इसके अंदर RTC, real time clock लगा हुआ है, जो machine में time चलता रहता है, इस machine के अंदर आप इसको बंद भी कर दोगे ना, फिर भी time चलता रहता ह है, और जब आप इसको counting लिए दब दुबारा चलाओगे तो वो पूरा result को बदल देगी, ठीक है दोस्तों, तो मैं आपसे प्रार्षना करता हूं कि आप इस बात को भूल जाए कि electric voting machine जो होती है, वो निस्पक शुरूप्स पर काम कर सकती है, ये electronic ये भी एक तरे का electronic device है, और ये बिल्कुल वैसे काम कर सकता है, जैसे हम चाहते हैं, तो ठीक है दोस्तों, technology को जानिए, सचेत रहिए और चीजों को समझिए.